भावेश, वो कह रहे हैं कि narendra modi को हराया जा सकता है, पहले तो कर्नाटक ने यह साबित किया, दूसरा बिना सारे विपक्ष को एक किए भी हराया जा सकता है। जेडीएस और कांग्रेस अलग-अलग लड़े, उसके बावजूद 136 सीट जीती।
मैं इस बात से एग्री करता हूँ,
इसको राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में
मैं इस बात से एग्री करता हूँ कि कोई महागठबंधन जैसी चीज़ बनाने से narendra modi के सामने में कोई फ़ायदा नहीं होगा, उल्टा नुकसान होगा। ये मैं इस बात को एग्री करता हूँ, क्योंकि बीजेपी चाहती है, बीजेपी का जो अभी का जो पॉलिटिक्स है या उसका जो टारगेट होता है, हर स्टेट में लगभग 50% वोट उनको चाहिए। जब 50% वोट बीजेपी को खुद ही मिला तो कोई भी गठबंधन कितना बना लोगे, अब क्या फ़र्क पड़ता है। आपको 2019 लोकसभा चुनाव को याद करना पड़ेगा, जहां पे बीजेपी 16 स्टेट में, 16 स्टेट इंक्लूडिंग यूटीज में बीजेपी का वोट से लगभग सोलह, फिफ्टी परसेंट या 50% के आसपास रहा था। तो आप कहाँ भी कहीं भी गठबंधन बना, देखिए सबसे बड़ा गठबंधन यदि कोई सबसे ज़्यादा इफेक्टिव हो सकता था तो यूपी में हो सकता था, जब बसपा सपा एक साथ आ गए थे, लेकिन तब, तब भी बीजेपी का वोट, वोट शेयर लगभग 50% था और बीजेपी 67 सीट जीती थी। तो ये महागठबंधन बनाने से कोई असर होगा ये मैं नहीं मानता। दूसरी बात जो बताएं कि ये चुनाव का असर 2024 तक होगा या नहीं होगा। देखिए एक जो अभी जो मैंने आपको एक उदाहरण दिया कि 50% वोट की लड़ाई बीजेपी 2019 में भी लड़ी थी और बीजेपी का टारगेट अब उससे और ज़्यादा है। दूसरी बात यह है कि लगभग 200 सीट ऐसी थी जहां पे बीजेपी का जो कैंडिडेट, बीजेपी के जो कैंडिडेट थे उनका वोट शेयर अपना 50% से ऊपर था। अब जो इतना बड़ा गैप है विपक्ष के नेताओं, विपक्षी जो कैंडिडेट होंगे उसको वो कैसे पाटेंगे। दूसरा बात है जो बीजेपी की जो पॉलिसी रही है वो दो चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करती है आज के डेट में, उनका माई, माई समीकरण जिसको कहते हैं, महिला और योजना, इन दोनों के लिए अभी जैसे कर्नाटक में उनका फ्री बीज तो चल गया, लेकिन आपको याद होगा 2019 में एक फ्री बीज उन्होंने अनाउंस किया था न्याय योजना, उसको लोगों ने रिजेक्ट किया था। तो अब कुछ आप ऐसा फ्रीबीज यदि लेके आते भी हैं तो उसके सामने मोदी जी का जो अपना जो योजना है वो ज़्यादा भारी पड़ेगा, वो ये बात साबित हो चुकी है। तो अब ये देखना होगा कि ये क्या इक्वेशन बनेगा क्या नहीं बनेगा। इसलिए अभी लोकसभा इलेक्शन को लेके कोई भी ये कहना कि उसका असर होगा या नहीं होगा बहुत ही जल्दबाजी है। अभी देवेंद्र जी जैसे बता रहे थे,
नहीं, कांग्रेस पार्टी तो देखिए यह प्रचार कर रही है कि अब ये कांग्रेस पार्टी के जो गारंटी कार्ड हैं इनका असर बीजेपी के किसी भी वादे से, या बीजेपी अभी तक जो लाभार्थी वर्ग बताना बता, कहती थी कि हमने एक नया वोट बैंक क्रिएट किया है, बेनिफिशियरी वर्ग, लाभार्थी वर्ग, अब कांग्रेस ने उसके सामने अब अपने गारंटी कार्ड को रखना शुरू कर दिया है। सैयद जफर इस्लाम साहब,
देखिए सौरभ जी, <clears throat> ये सारी बातें जो है धरातल पे पहले आने दीजिए। वादे तो बहुत किए थे इन्होंने, मध्य प्रदेश में भी किए थे, राजस्थान में भी किए थे, पहले कैबिनेट में ये कर देंगे, पहली कैबिनेट में वो कर देंगे। आज भी उन्होंने इस तरह के बहुत सारे जो है दावे ठोके हैं। जनता देख रही है कि वो वादे जो है वो पूरे कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। अब 2024 का जैसा अभी एक्सपर्ट कह रहे थे, कि 2024 का इलेक्शन बहुत डिफरेंट इलेक्शन है, 2019 के इलेक्शन और अभी इसमें बहुत फ़र्क है। जो 2019 से जो पहले कर्नाटका के इलेक्शन हुए थे, और इतिहास बताता है कि कर्नाटका इलेक्शन जिसने भी जीता वो जनरल इलेक्शन में हार ही जाता है। आप पुराना पूरा इतिहास खंगाल दीजिए। तो वैसे भी जो जो ट्रेंड है वो आपके सामने है। तो वो हमें लगता है कि हम हम प्रचंड बहुमत से जीतेंगे।
आप बस ये मत कह दीजिएगा कि इसलिए हम जान के हार गए।
वैसे जफर जी, इतिहास तो बदलता रहता है।
नहीं नहीं, ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ये, ये एक इतिहास में लाइटर नोट में मैंने कहा इसको, लेकिन हकीकत ये है कि जब जनरल इलेक्शन होता है तो उस वक्त सारे समीकरण चेंज हो जाते हैं, इसलिए कि वो लोकल जो इश्यूज रहते हैं, लोकल पॉलिटिक्स होता है, वो लोग धरातल पे छोड़ देते हैं और कहते हैं कि नहीं अभी यहाँ पर सेंटर में कौन है। अब वो दो जो भी वोटर है वो देखता है एक तरफ rahul gandhi, एक तरफ आदरणीय प्रधानमंत्री जी। अब आप ही फैसला कीजिए 50% वोट क्यों आते हैं? इसलिए कि जब दो लोगों के साथ कंपैरिजन जब एक आम नागरिक करता है तो उसको समझ में आता है कि देश किसके हाथ में मजबूत है, देश को कौन सुरक्षित रख सकता है, देश को कौन आगे बढ़ा सकता है, देश किसके साथ आगे बढ़ रहा है, दुनिया में वर्चस्व किसका है, किस तरह से प्रभुता से दुनिया में देश की बातों को आदमी देश के इंटरेस्ट को सेफगार्ड करता है।
ठीक
तो अपने आप उसको समझ में आता है कि पहले इतिहास में कभी किसी तरह किसी ने इस तरह से देश की रक्षा और देश के हितों की रक्षा नहीं की है, तो वो फैसला बहुत आसान हो जाता है।
नहीं तो देखिए विपक्ष ये कह रहा है ना कि ये काम दो बार हो गया, 14 और 19 में दो बार हो गया ये काम। आप मोदी जी के कहने पर लोगों ने लोगों ने भरोसा कर लिया, अब और नहीं करेंगे, ये प्रचार है।
एक बात बोलूं, देखिए मैं कोई घमंड में नहीं, कोई ऐसा इसमें नहीं कह रहा हूं, लेकिन मैं एक सच्चाई आपके सामने शेयर कर रहा हूं। बड़े इससे इससे कह रहा हूं कि देखिए अगले 40-50 साल तक भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी रहेगी। हमने जो गरीबों तक जो अपना जो मेहनत करके गरीबों तक उनका दामन जो थामा है ना आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने, जिस तरह को देश को मजबूत किया है, आज लोगों की नज़रों में देश की हैसियत और जो बढ़ी है दुनिया में और, और देश के अंदर रहने वालों के लिए, वो अपने आप में एक मिसाल है।
जी,
लोग कभी नहीं चाहेंगे कि देश कमज़ोर हो।
ठीक है,
स्टेट का इलेक्शन दूसरा होता है, निकाय का इलेक्शन दूसरा होता है, कोई हार सकता है, कोई जीत सकता है, उसमें कोई नहीं।
ठीक है, लेकिन देश की राज, ठीक है, मतलब केंद्र केंद्र की केंद्र, केंद्र से आप 40-50 साल कहीं नहीं जा रहे।
जब देश का जनरल इलेक्शन आता है हालात भी बदल जाते हैं।
आचार्य जी दावा आपने सुना।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।